हमारे से ये वाला चैनल है कोर्स कंटेंट लास्ट वीक के अंदर मैंने शेयर किया था और अगेन हम लोगों ने लास्ट वीक को लेक्चर नहीं लिया था ईद की वजह से। तो हम लोग इस लेक्चर के अंदर अब हम लोग सीखेंगे वाइट लिस्ट के बारे में। आप में से काफ़ी ज़्यादा लोगों को वाइट लिस्ट के बारे में ऑलरेडी पता होगा, आगे NFT की मिंटिंग के बारे में, और आगे हम लोग लास्ट में क्यों हाइप्ड और यूटिलिटी प्रोजेक्ट्स एक इन्वेस्टमेंट के लिए एक अच्छे प्रोजेक्ट्स होते हैं और आप लोगों को कैसे पता लगेगा का कि हाइप्ड प्रोजेक्ट्स कौन से हैं और यूटिलिटी किस प्रोजेक्ट की ज़्यादा अच्छी है। तो अब लेक्चर को शुरू करते हैं। और अगेन जैसे कि मैंने भी आपको बताया कि हम लोग इसके अंदर सीखेंगे वाइट लिस्ट, NFT की मिंटिंग होती क्या है, और उसके बाद हम लोग लास्ट में पढ़ेंगे कि why hyped and utility projects are good for the investment. तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले है वाइट लिस्ट। तो वाइट लिस्ट क्या होती है और वाइट लिस्ट हम लोग क्यों प्रेफर करते हैं कि हर शख्स को वाइट लिस्ट होना चाहिए हर प्रोजेक्ट के अंदर। तो सबसे पहले उसके बेनिफिट्स क्या हैं, उससे होता क्या है। उससे ये होता है कि अगर आप लोग किसी भी प्रोजेक्ट के अंदर वाइट लिस्ट हो तो आप लोगों की जो मिंट होगी NFT की वो कंफर्म्ड होगी। मतलब कि अगर आप लोगों के पास वाइट लिस्ट है किसी भी स्पेसिफिक प्रोजेक्ट की तो उस वो प्रोजेक्ट जब भी लॉन्च होगा, वो प्रोजेक्ट जब भी अपनी NFTs को लॉन्च करेगा तो और कोई उस NFT को मिंट कर सके या ना कर सके, लेकिन आप लोग डेफिनेटली तौर पे उस NFT को मिंट कर सकते हो, उस प्रोजेक्ट की NFT को मिंट कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है आप लोग मिंट कर सकते हो प्री सेल के अंदर। तो वाइट लिस्ट प्रोजेक्ट्स इसीलिए ही प्रोवाइड करते हैं ताकि जिन जिन लोगों के पास भी वाइट लिस्ट है वो NFT को प्री सेल के अंदर ही मिंट कर लें। और प्री सेल के अंदर क्या होता है कि दो किस्म की सेलिंग वगैरह होती है NFTs की। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे मैजिक ईडन के अंदर दिखाता चलूँ तो हाँ, अभी ये चल रही है, ये टुमारो लैंड की NFTs की मिंट चल रही है। यहाँ पे आप लोग आप लोग देख सकते हो कि इस वक्त वाइट लिस्ट की मिंटिंग चल रही है, ठीक है। और वाइट लिस्ट की टोटल यहाँ पे 4463 इनके वाइट लिस्ट हैं और टोटल जो इनकी कलेक्शन है वो है 6500 की, ठीक है। तो अभी ये प्रीसेल चल रही है वाइट लिस्ट के अंदर। वाइट लिस्ट का बेनिफिट ये होता है कि वो वाइट लिस्ट देते हैं दूसरे लोगों को और फिर वो जो लोग हैं वो प्री सेल के अंदर कर लेते हैं। और अगर आप लोगों के पास अगेन वाइट लिस्ट है तो आप लोग पक्की मिंट होती है आप लोगों की, आप लोग अपनी मिंट डेफिनेटली तौर पे कर सकते हो। लेट से अगर मेरे पास इस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट अभी है तो मैं इस प्री सेल के अंदर जो कि अभी चल रही है इसी के अंदर NFT को मिंट कर सकता हूँ अपने वॉलेट को कनेक्ट करके। यहाँ पे मैं मिंट के ऊपर क्लिक करूँगा तो वो मेरी NFT मिंट हो जाएगी। थ्री सोल इसकी प्राइस चल रही है, थ्री सोल और प्लस सोलाना की जो फीस है वो डिडक्ट होगी और ये NFT मेरी जो सी है वो आ, आ जाएगी मेरे वॉलेट के अंदर।
और लास्ट में है can sell white list as well. अगर आप लोगों ने NFT को मिंट नहीं करना है, लेट्स से अगर आप लोगों के पास वाइट लिस्ट है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, लेकिन आप, आप लोग कह रहे हो कि यार ये प्रोजेक्ट मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा, या due to some different reasons आप लोगों के पास लिक्विडिटी नहीं है, आप लोगों के पास इतने सोल नहीं है कि आप लोग उस NFT को मिंट कर सको, तो आप लोग उस वाइट लिस्ट को सेल भी कर सकते हो। और अगर आप लोग वाइट लिस्ट को सेल आउट कर देते हो समहाउ, तो that is free money for you guys, क्योंकि आप लोगों ने कोई भी पेमेंट नहीं की है उस वाइट लिस्ट को बाय करने के लिए, आप लोगों ने बस उस प्रोजेक्ट को ज्वाइन किया है और उस प्रोजेक्ट को ज्वाइन करके आप लोगों को वाइट लिस्ट मिली है और, अ, फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को मिली है। तो आप लोग, अ, जब भी उस वाइट लिस्ट को सेल आउट करोगे तो वो आप लोगों का फ्री का प्रॉफिट होगा। अब अगर मैं आगे चलते चलें तो आगे मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वाइट लिस्ट जो सी होती है वो दो किस्म की होती है, एक होती है टोकन बेस्ड और दूसरी होती है वॉलेट बेस्ड। आप जिस भी प्रोजेक्ट को ज्वाइन करो, अगर आप लोग वहाँ पे वाइट लिस्ट हो गए हो तो आप लोगों ने वहाँ पे एक ही क्वेश्चन करना है उनके एडमिन से, उनके मोड से कि क्या इस प्रोजेक्ट की जो मिंट होगी वो टोकन बेस्ड होगी या वॉलेट बेस्ड होगी। आ, अब होता ही है कि जब भी आप लोग किसी भी प्रोजेक्ट को ज्वाइन करते हो और आप लोग वाइट लिस्ट हो जाते हो तो आप लोग उस प्रोजेक्ट के जैसे ही आप लोग वाइट लिस्ट हो जाते हो तो आप, आप लोग अपना वॉलेट जो आपकी पब्लिक की होती है, जो कि हम लोगों ने लास्ट लेक्चर के अंदर भी आप लोगों को समझाई थी, मैं आप लोगों को अगर दिखाता चलूँ, ये होती है पब्लिक की। आप इस की को शेयर करते हो उस प्रोजेक्ट के साथ, ठीक है, और उस प्रोजेक्ट के डिफरेंट, अ, तरीके से आप लोग जो से है अपने आप को वाइट लिस्ट कंफर्म कर सकते हो, ठीक हो गया। उस कंफर्म करने के भी डिफरेंट तरीके होते हैं, वो हम लोग आगे जाके आप लोगों को समझाएंगे कि कितने तरीके होते हैं आप लोग अपनी वाइट लिस्ट को कंफर्म कर सकते हो। लेकिन आप लोग अपनी वॉलेट की पब्लिक की उनको प्रोवाइड करते हो। जब आप, आपके वॉलेट की पब्लिक की उस प्रोजेक्ट के ओनर्स के पास या उस प्रोजेक्ट के मोड के पास चले जाती है तो इस तरह से आपकी वाइट लिस्ट कंफर्म हो जाती है, ठीक हो गया। तो जब आपका वाइट लिस्ट कंफर्म हो जाता है तो उसके बाद वाइट लिस्ट, अ, होती है, फिर या तो टोकन बेस्ड होती है या वॉलेट बेस्ड होती है, ठीक है। अब अगर मैं आप लोगों को टोकन बेस्ड बताता चलूं तो कुछ, अ, आप लोगों ने अपने, अ, वॉलेट एड्रेस उनको दे दिया है। जब आपका वॉलेट एड्रेस उनके पास चला गया है तो अगर तो जो मिंट है वो टोकन बेस्ड है तो उस प्रोजेक्ट का white list token, white list token automatically आपके वॉलेट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। अगर जब भी मिंट होने वाली होगी तो उससे एक दिन पहले, दो दिन पहले, चंद घंटे पहले वाइट लिस्ट टोकन आप लोगों के पास आ जाएगा। अब आप लोग अगर यहाँ पे देखो तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि ये डीजन बॉयज की, डीजन बॉयज NFT project था, इसकी मिंटिंग काफ़ी पहले हो चुकी है, ठीक है। और ये है डीजन बॉयज वाइट लिस्ट टोकन। उन्होंने मुझे ये टोकन दिया हुआ था कि जब उनकी मिंटिंग थी तब मैं मिंट कर सकता था। उन्होंने दो टोकन दिए थे, मैंने एक मिंट किया था, दूसरा मेरे पास वैसे ही पड़ा हुआ है। अच्छा, अब आप लोगों के पास टोकन आ गए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि ये एपेक्स टोकन है, एपेक्स क्लब की मिंटिंग है if I am not wrong एक से दो दिन के बाद, ठीक है। तो उन्होंने भी मुझे दो टोकन दिए हैं। अब दो चीज़ें हो सकती हैं कि अगर तो मैं इनकी NFT को मिंट करता हूँ तो एक NFT को प्री सेल के अंदर मिंट करने के लिए मुझे या तो दो टोकन चाहिए होंगे, अब इनकी मर्जी है ये लोग दो टोकन कर लें, दो टोकन पर मिनट कर लें या वन टोकन पर मिनट कर लें। अब जैसे ये डीजन बॉयज़ था, इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने पर वाइट लिस्ट को ऑफर किया था कि वो लोग दो मिनट कर सकते हैं पर वॉलेट, और इन्होंने इसीलिए मुझे दो वाइट लिस्ट टोकन्स भी दिए थे, ठीक है, जो कि ये यहाँ पे आप लोगों को नजर आ रहे हैं। तो अब जब मैंने उनको मिंट किया, मैंने एक NFT को मिंट की तो एक वाइट लिस्ट टोकन ऑटोमेटिकली मेरे वॉलेट के अंदर से डिडक्ट हो गया। अब इसी तरह अब जैसे ये एपेक्स क्लब है, जब इसकी NFT मिंट होगी, जब मैं इसको मिंट करूंगा तो अगेन आप देखते हैं कि एक वाइट लिस्ट एक टोकन पर मिंट है या दो टोकन पर मिंट होगा। तो अगर तो दो टोकन पर मिंट होगा तो जब मैं NFT को मिंट करूंगा तो ये दोनों के दोनों टोकन ऑटोमेटिकली मेरे वॉलेट से डिडक्ट हो जाएंगे। अब आगे चलते हैं, अब सेकंड है वॉलेट बेस्ड। अब यही जो प्रोजेक्ट चल रहा है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया टुमारोलैंड का, ठीक है, ये वो प्रोजेक्ट है, इसका मैंने अगेन सर्वर ज्वाइन किया हुआ है और इसकी भी वाइट लिस्ट मेरे पास है। तो मैंने एक प्रोजेक्ट जो है ज्वाइन किया हुआ है एक्सोमन। एक्सोमन के अंदर उन्होंने 100 टुमारोलैंड की वाइट लिस्ट स्पोर्ट्स को ऑफर किया था। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो कि एफ सी एफ एस मतलब कि first come first serve basis था। करना सिर्फ यह था कि मैंने अपना वॉलेट जो है वो इस बोर्ड के अंदर सबमिट करवाना था और मैंने आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि लास्ट फोर लेटर्स अगर आप लोग देखें तो वो है nine Q T O, right. तो नाइन क्यू टी ओ मेरा वॉलेट है, मैंने वॉलेट अपना सबमिट करवाया और मैं इस प्रोजेक्ट के अंदर मतलब कि टुमारोलैंड के जिसकी NFT अभी मिंट हो रही है, मैंने आपको अभी दिखाया है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, इसकी NFT के लिए मैं वाइट लिस्टेड हूँ और इस प्रोजेक्ट की जो वाइट लिस्ट है वो है वॉलेट बेस्ड। मैं आपको कंफर्म भी कर देता हूँ कि वो किस तरह से वॉलेट बेस्ड है। यहाँ पे अगर आप लोग आएँ और यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ, ये ये आप लोग देख सकते हो कि मैंने इनसे क्वेश्चन किया white list can mint wallet based, wallet based, so it is it is wallet based, it is wallet based. और ये इनके एडमिन हैं जिन्होंने यहाँ पे बताया हुआ है कि ये जो NFT की मिंटिंग होगी ये होगी वॉलेट बेस्ड। अगर तो आप लोगों ने जहाँ पे आप लोग वाइट लिस्ट विन की है वहाँ पे अगर आप लोगों ने अपने वॉलेट को दे दिया हुआ है तो आपका वॉलेट ऑलरेडी रजिस्टर हो गया हुआ है और आप लोग प्री सेल के अंदर इनकी NFT को मिंट अब कर सकते हो। तो वाइट लिस्ट वॉलेट बेस्ड के अंदर क्या होता है कि आप लोगों को किसी किस्म का टोकन नहीं आता है, लेकिन चूंकि आप लोगों ने अपने वॉलेट एड्रेस प्रोवाइड कर दिया होता है तो आपका वॉलेट जो है वो ऑटोमेटिकली वाइट लिस्ट हो जाता है और ये लोग ऐड कर देते हैं अपने बैक एंड के अंदर कि ये वाला जो स्पेसिफिक वॉलेट है, लेट से मेरा जो वॉलेट है nine Q T O wallet address के साथ, ये वाला एड्रेस प्री मिंट के अंदर NFT को मिंट कर सकता है।
तो वॉलेट NFTs जो सी होती हैं वाइट लिस्ट, उसके अंदर आप लोगों को टोकन नहीं मिलता है, लेकिन आप लोगों का जो वॉलेट होता है वो ऑटोमेटिकली वाइट लिस्ट हो जाता है। और अगर आप लोगों का जो वॉलेट है वो ऑटोमेटिकली वाइट लिस्ट हो जाता है तो आप लोग बिना टोकन के, बिना वाइट लिस्ट टोकन के NFT को मिंट कर सकते हो प्री सेल के अंदर। तो वॉलेट बेस भी क्लियर है, वाइट लिस्ट को सेल भी कर सकते हो। एक तो वाइट लिस्ट सेल करने का सर्वर है जो कि हम लोगों ने आपके साथ ऑलरेडी शेयर किया हुआ है, और वो है यहाँ पे, ये है Whitelist marketplace. आप लोग इसको ज्वाइन करो। तो इसके अंदर आप लोग क्या कर सकते हो कि अगर आपकी, आपका जो वॉलेट है, आपकी वाइट लिस्ट वॉलेट बेस्ड है, उससे भी आप लोग कर सकते हो। और अगर आपके पास टोकन बेस्ड है, अगर वाइट लिस्ट है वो टोकन बेस्ड है, तो उसके अंदर भी आप लोग वाइट लिस्ट को सेल आउट कर सकते हो। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि सोल Whitelist marketplace का एक चैनल बना हुआ है और दूसरा बना हुआ है इथेरियम Whitelist marketplace, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पर आओगे, यहाँ पे दो सब चैनल बने हुए हैं। एक है बाय वाइट लिस्ट सोल। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि जिस शख्स ने भी जिस प्रोजेक्ट की भी वाइट लिस्ट को बाय करना है वो यहाँ पे लगा देता है। जैसे लेट्स से इसने यहाँ पे लगाया कि बाइंग एलिसन किड्स, ये प्रोजेक्ट है, वो इस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट को बाय करना चाहती है, specific white list, price DM करेंगे। जिस शख्स के पास भी एलिसन किड्स, मतलब ये जो प्रोजेक्ट है इसकी वाइट लिस्ट होगी, वो इस पर्सन को डीएम करेगा कि यार मेरे पास इस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट है, आपको इस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट चाहिए। तो फिर वो लोग डिसाइड कर लेंगे कि कितने सोल की वो लोग बाय करेंगे, कितने सोल की वो सेल करना चाहता है। तो फिर वो लोग जो भी डिसाइड करेंगे, फिर उसके बाद वो लोग आ, ये जो शख्स है वो उस शख्स को सोल सेंड कर देगा, और फिर वो शख्स जो है वो अपनी वाइट लिस्ट अगर तो अगेन टोकन बेस्ड है तो वो टोकन इसको सेंड कर देगा, और अगर वॉलेट बेस्ड है तो वो क्या करेगा कि वो NFT को मिंट करेगा और फिर वो इस स्पेसिफिक पर्सन को वो भेज देगा। एक तो है ये तरीका, और दूसरा तरीका ये है कि आपका जो वॉलेट है कि जो कि वॉलेट आप लोगों का उस स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के अंदर वाइट लिस्ट हुआ पड़ा है, आप उस वॉलेट को ही दे दो, उस वॉलेट को ही सेल कर दो। तो उसके लिए अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता चलूँ तो उसके अंदर होता क्या है कि यहाँ पे लोग आते हैं और अपना जो वॉलेट है उसी को सरेंडर कर देते हैं। यहाँ पे ये आप देख सकते हैं कि ये एक स्पेसिफिक शख्स है जो कि सेल कर रहा है ब्लैकआउट एक प्रोजेक्ट है उसकी वाइट लिस्ट वो सेल कर रहा है, और वो कह रहा है कि मैं अपना जो वॉलेट है वो ही आप लोगों को दे दूंगा। तो पिछला तरीका तो ये था कि आप लोगों के पास वाइट लिस्ट है तो आप लोग white list token, white list NFT को मिंट करते हो और फिर वो NFT को उसको बेच दे हो जो शख्स बाय कर रहा होता है। लेकिन दूसरा तरीका ये है कि आप लोग अपने वॉलेट को ही सरेंडर कर दो, आप वॉलेट ही उसको दे दो। अब वॉलेट, अगर आप लोग वॉलेट सरेंडर करना चाहते हो, आपके पास एक स्पेसिफिक प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट है, आप उसके वॉलेट को ही सरेंडर करना चाहते हो, वॉलेट को ही देना चाहते हो, तो वो आप लोग कैसे दोगे कि आप लोग यहाँ पे अपने वॉलेट के ऊपर आओगे। लेट्स से अगेन यहाँ पे phantom wallet है, आप लोग जाओगे यहाँ पे सेटिंग्स के ऊपर, और यहाँ पे आप लोग एक्सपोर्ट प्राइवेट की के ऊपर क्लिक करोगे, यहाँ पे अपने वॉलेट का पासवर्ड आप लोग ऐड करोगे, नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपकी जो प्राइवेट की है वो आ जाएगी। अब उस प्राइवेट की को कॉपी करोगे और वो प्राइवेट की जो सी है जिस शख्स से भी वो बाय करना है आप उसको भेज दोगे, और फिर वो शख्स क्या करेगा कि वो शख्स अगेन इस वॉलेट को, आपके वॉलेट को वो ऐड करेगा और फिर यहाँ पे वो लिख देगा, इसके ऊपर रीसेट सीक्रेट रिकवरी फ्रेज के ऊपर क्लिक करेगा, तो फिर ये जो सब वॉलेट है जो कि पहले आपका था वो फिर उसका हो जाएगा परमानेंटली, और इस तरह से आपका जो एक्सेस है वो इस अपने वॉलेट तक वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से ये एक दूसरा तरीका है कि आप लोग अगर अपने वॉलेट को ही सरेंडर करना चाहो तो अपने वॉलेट को ही सरेंडर कर सकते हो, और आजकल ये वाला जो तरीका है मेनली यही वाला तरीका चल रहा है। सो, इसके लिए फिर आप लोगों को ना शुरू से ही डिसाइड करना पड़ेगा, जब आप लोगों को उस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट मिल गई है तो उसी वक्त ही आप लोगों को डिसाइड करना पड़ेगा कि यार इस प्रोजेक्ट की वाइट लिस्ट मैंने रखनी है या नहीं रखनी है। अगर तो आप लोगों ने नहीं रखनी है तो आप लोग एक दूसरा वॉलेट बनाओगे और फिर उस वॉलेट का एड्रेस जो है वो उस प्रोजेक्ट के एडमिन को दोगे, ताकि वो वो वाला वॉलेट आप, आपने जो सा वॉलेट बेचना है उस वॉलेट को ऐड करे और फिर आप लोग उस वॉलेट को बेच सकते हो। तो टोकन्स को भी सेल करने का इसी तरह ही एक तो आप ये, आप लोग यहाँ पे जाओगे, इस ये जो सा सर्वर है Whitelist market place, यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे आप लोग सेलिंग के ऊपर जाओगे और आप लोग लिखोगे कि you are selling this particular project white list, white list token, और आप लोगों की डिमांड ये है, ये ये सारा कुछ। और फिर उसके बाद जो भी आप लोगों के साथ शख्स इन कॉन्टैक्ट होगा जिसको वो वाइट लिस्ट चाहिए होगी, तो आप लोग उसके वॉलेट का पब्लिक की मांगोगे और उस की के ऊपर उस टोकन को सेंड कर दोगे। लेट्स से अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता चलूँ तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मेरे पास कुछ वाइट लिस्ट टोकन्स हैं। लेट्स से अब ये एपेक्स क्लब एपेक्स टोकन है, वाइट लिस्ट टोकन, मैंने ये सेंड करना है, तो मैं उस शख्स से उसका ये वाला जो एड्रेस है पब्लिक एड्रेस वो लूंगा, यहाँ पे मैं सेंड के ऊपर क्लिक करूंगा, यहाँ पे मैं आ, वो जो एड्रेस है वो उसको ऐड करूंगा और फिर उसके बाद मैं एक जो मेरे पास क्योंकि दो हैं तो मैं एक को लिख के उसको सेंड कर दूंगा, या अगर उसको दोनों चाहिए होंगे जो भी हमारी डील हुई होगी दोनों लिख के मैं उसको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा और उसको सेंड कर दूंगा। एक तो है ये तरीका टोकन्स को सेल करने का, और दूसरा तरीका है एक वेबसाइट है, यहाँ पे अगर मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ तो फेमस फॉक्सेस डॉट कॉम और ये टोकन मार्केट, ठीक है, इसका भी लिंक मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर कर देता हूँ। ये वो वेबसाइट है, आप लोग इस वेबसाइट के ऊपर जाओगे, आप लोग अपने वॉलेट को यहाँ पे कनेक्ट करोगे, आपका वॉलेट जो है वो ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाएगा। जब आप लोग यहाँ पे लिस्ट टोकन के ऊपर क्लिक करोगे और यहाँ पे आप लोग देखोगे तो यहाँ पे वो आप लोगों को बता देगा कि आपके पास ये वाला टोकन है कि जिसकी फ्लोर प्राइस इस वक्त चल रही है zero point double zero one nine SOL. फिर आपके पास ये है, इस तरह से वो सारा बता देगा और आप लोग देखोगे कि आपके जो टोकन है, जो भी टोकन आप लोगों ने मतलब कि लिस्ट करना है इस वेबसाइट के ऊपर, उस टोकन को आप लोग सिलेक्ट करोगे और फिर उसके बाद आप लोगों ने जो भी प्राइस रखनी होगी, ठीक है, यहाँ पे आप लोग रखोगे, यहाँ पे आप प्राइस सेलेक्ट करोगे, यहाँ पे जो भी क्वांटिटी है आप लोगों के पास दो हैं तो आप लोगों ने क्या दोनों को ही लिस्ट करना है या आप लोगों ने एक को लिस्ट करना है, वो लिखोगे और फिर लिस्ट टोकन कर दोगे, वो आपका यहाँ पे लिस्ट हो जाएगा।
यहाँ पे आप लोग देख, देखोगे माय ऑर्डर्स के ऊपर आ रहा होगा आप लोगों का लिस्ट हुआ हुआ, और जब भी वो सेल आउट हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली सोल्स जो हैं वो आपके वॉलेट के अंदर ऐड हो जाएंगे। तो दूसरा तरीका टोकन बेस्ड वाइट लिस्ट को सेल आउट करने का ये है, ठीक है। इसके अलावा अगर आगे चलते हैं तो सबसे पहले अगेन मुझे क्लियर करना है कि NFT की मिंटिंग क्या होती है। अगेन ये छोटा सा है। तो जब भी कोई प्रोजेक्ट अपनी NFTs को लॉन्च करना चाहता है वो क्या करता है कि अपने टोकन्स को, मतलब कि अपने नॉन फंजिबल टोकन्स या अपनी NFTs को ब्लॉकचेन के साथ लिंक कर देता है। अब वो ब्लॉकचेन के साथ इसलिए लिंक करता है ताकि जो लोग होते हैं, जैसे कि हम लोग हैं, हम लोग उस टोकन्स को बाय कर सके, ठीक है। अब लेट से एक प्रोजेक्ट है, उसने अपने टोकन्स को सोलाना ब्लॉकचेन के साथ लिंक कर दिया है और अब हम लोग जो पीपल हैं वो अगर उसकी NFT को, उसके नॉन फंजिबल टोकन को बाय करना चाहते हैं तो हम लोग सोलाना के थ्रू, सोल टोकन के थ्रू उसकी NFT को बाय कर सकेंगे। और इसका फ़ायदा ये होता है, ब्लॉकचेन के साथ अपने टोकन्स को लिंक करने का फ़ायदा ये होता है कि एक NFT अगर मैंने मिंट की है और वो मेरे मिंट करने के बाद मैंने सेल कर दी है और उसके बाद जिस बंदे ने बाय की उसने आगे सेल कर दी और इस तरह 100 लोगों के पास वो NFT चले गई है, तो हम 100 के 100 लोगों का जो एड्रेस है वो ब्लॉकचेन के अंदर ऐड होगा। ब्लॉकचेन के अंदर फ़ायदा ये होता है कि हम लोग उस जो भी शख्स वो नई NFT को बाय करेगा उसको पता लगेगा कि प्रीवियसली ये स्पेसिफिक NFT कितने लोगों के पास ऑलरेडी रही है। तो इसलिए ब्लॉकचेन के साथ वो लोग लिंक कर देते हैं अपने टोकन्स को। और फिर उसके बाद NFT मिंट करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि अगर आप लोग NFT को मिंट करते हो तो आप लोग उस स्पेसिफिक NFT के पहले ओनर हो गए, और being the first owner of a big NFT project, big project की NFT, जैसे कि okay bears है, अगर आप लोग okay bears की NFT को आप लोगों ने सबसे पहले मिंट किया है तो आप लोग जितनी भी प्राइस में चाहो उसको सेल आउट कर सकते हो। और यहाँ पे कुछ मिंटिंग के प्लेटफॉर्म्स आप लोगों के साथ शेयर किए हुए हैं, एक है मैजिक ईडन और दूसरा है मोंक लैब्स। ये सबसे मशहूर NFT मिंटिंग प्लेटफॉर्म्स हैं सोलाना ब्लॉकचेन के ऊपर, ठीक है। मैजिक ईडन का आप लोगों को आइडिया है, मोंके लैब्स के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा NFTs मिंट होती हैं और उसके बाद लास्टली जो NFTs मिंट होती हैं वो उस प्रोजेक्ट की अपनी वेबसाइट होती है। तो इस तरह से NFT की मिंटिंग काम करती है। लास्ट पॉइंट है कि हाई प्रोजेक्ट्स और यूटिलिटी प्रोजेक्ट्स को वो कैसे आप लोगों ने फाइंड आउट करना है। तो अब अगर बात करते चलें कि हाई प्रोजेक्ट्स ज़्यादा बेहतर है या यूटिलिटी वाले प्रोजेक्ट्स ज़्यादा बेहतर है, तो उसके बारे में आपको बताता हूँ कि आजकल ये जो क्योंकि बियर मार्केट चल रही है तो बियर मार्केट के अंदर हाई प्रोजेक्ट्स उतने ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे जितने वो प्रोजेक्ट्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं कि जिनकी यूटिलिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो यहाँ पे मैं कुछ प्रोजेक्ट्स आपके साथ शेयर करता हूँ कि जिनकी यूटिलिटी बहुत अच्छी है लेकिन उनकी हाइप इतनी ज़्यादा नहीं है।
तो ये एक प्रोजेक्ट है एटर्नल ड्रैगन्स। अगर आप लोग देखें तो इनके जो यूजर्स हैं Discord के अंदर, इनके यूजर्स वो है सिर्फ और सिर्फ 16,700, ठीक है। और सबसे पहले जब भी आप लोगों ने कोई भी सर्वर ज्वाइन करना है तो आप लोगों ने देखनी है उसकी हाइप के हाइप कितनी है उस प्रोजेक्ट की। हाइप का हमें कैसे पता लगेगा? हाइप का हमें पता लगेगा कि यूजर्स कितने हैं। अगर यूजर्स 50,000, 30,000, 70,000 से ज़्यादा तो इसका मतलब है कि काफ़ी ज़्यादा यूजर्स हैं। लेकिन हम लोगों ने देखना है अनाउंसमेंट के ऊपर जाके कि अनाउंसमेंट के ऊपर इनकी पर अनाउंसमेंट के ऊपर कितने ज़्यादा रिएक्शंस आ रहे हैं। जैसे कि आप लोग अगर इसका देखें एटर्नल ड्रैगन्स का तो 260, 87, अ, उसके बाद 215, तो मतलब कि 200 की रेंज के अंदर आ रहे हैं। तो ये इतनी कोई ज़्यादा हाइप नहीं है इसकी। लेकिन अगर मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ तो इनकी जो सी एक कलेक्शन है वो ऑलरेडी लॉन्च हो चुकी है और उसकी जो प्राइस थी, if I am not wrong, मेरे ख्याल से एक या दो या तीन सोल की प्राइस थी। और अगर अभी आप लोग देखें तो अब फ्लोर प्राइस इस वक्त चल रही है 8.59 सोल। तो थाउजेंड NFT जो सी है वो इन्होंने ऑलरेडी यहाँ पे लॉन्च कर दी हुई है और थाउजेंड NFT इनकी ऑलरेडी मिंट हो चुकी है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि टोटल सप्लाई सो फार इनकी वन के है, अभी ये आगे और भी बढ़ाएंगे। तो लेकिन फ्लोर प्राइस इनकी अभी भी बहुत ज़्यादा है। तो अगेन जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हाइप इतनी ज़्यादा नहीं है, लेकिन लोगों ने फिर भी इसके ऊपर इन्वेस्ट अपना किया है। तो लोगों ने क्यों इसके ऊपर इन्वेस्ट किया है? वो इसीलिए इन्वेस्ट किया कि अगर आप लोग यहाँ पे ऑफिशियल लिंक्स के ऊपर जाएं तो आप लोग इनकी वेबसाइट के ऊपर अगर जाएंगे तो ये इनकी वेबसाइट है। तो यहाँ पे आके आप लोग देखेंगे तो इनकी टीम आप लोग देखें तो इनकी जो टीम है, जो इनके सीईओ है, वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि वो former senior director at Microsoft है, ठीक है। और उसके अलावा वो former director at E A sports, जो कि गेम्स वगैरह, जिसकी आप लोगों ने भी गेम वगैरह इनकी खेली होगी, फीफा की है इनकी गेम, इनकी गेम क्रिकेट की है। तो अ, इनकी टीम काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और उनका जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है वो भी बहुत ज़्यादा है। इसी तरह अगर आप लोग देखें तो सीपीओ और को फाउंडर जो उनसे हैं वो भी यहाँ पे former head of product for Candy Crush Soda Saga, तो आप लोगों ने भी कैंडी क्रश वगैरह गेम देखी होगी, तो ये उसके फॉर्मर हेड हैं। इसके अलावा जैसे जैसे आप लोग आगे चलते जाएंगे तो ये भी former technical director of EA। तो इनकी जो टीम है वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बेलिंडा जिनका गेम डेवलपमेंट के अंदर नाइन प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है, तो इनकी टीम काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस थी। और उसके अलावा अगर आप लोग यहाँ पे देखें तो इनकी टीम ने तकरीबन 8.2 मिलियन डॉलर्स रेज किए थे ताकि वो अपनी जो सी गेम है एटर्नल ड्रैगन्स, जो सी ये गेम बनाएंगे B to E based game, उसके लिए। तो ये कुछ ऐसी न्यूज़ थी। अगेन लोगों ने इनकी टीम को देखा, इनकी टीम एक्सपीरियंस थी, लोगों ने देखा कि ये लोग क्या करना चाहते हैं फ्यूचर के अंदर अपने प्रोजेक्ट के साथ। तो लोगों को नजर आया कि वाकई में अगर इन लोगों ने 8.2 मिलियन डॉलर्स इकट्ठा किया हुआ है तो इसका मतलब ये है कि फ्यूचर के अंदर हम लोगों को गेम बहुत अच्छी मिलेगी।
तो इसीलिए बेशक इस प्रोजेक्ट की हाइप नहीं है, लेकिन लोगों ने इन्वेस्ट किया है इस प्रोजेक्ट की यूटिलिटी के ऊपर और इस प्रोजेक्ट की टीम के ऊपर। तो अब आप लोगों ने भी ये करना है कि जैसा कि मैंने अभी आपको बताया शुरू के ऊपर कि क्योंकि ये बियर मार्केट है और बियर मार्केट के अंदर हाई प्रोजेक्ट्स इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता चलूँ तो यहाँ पे एक हाइट प्रोजेक्ट है, बहुत ज़्यादा हाई प्रोजेक्ट, और ये था यहाँ पे एग्जोमन। तो एग्जोमन को अगर आप लोग देखें तो इनके जो Discord पे मेंबर्स हैं वो है 25,000, लेकिन इनके Twitter पे अगर आप लोग देखें तो Twitter पे इनके है 165 के फॉलोअर्स। तो ये बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं इनके Twitter के ऊपर। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसकी टोटल सप्लाई 10,000 थी और मिंट प्राइस थी 1 सोल, और ये सोल्ड आउट हो चुका हुआ है। अब अगर मैं आप लोगों को इसकी कलेक्शन दिखाऊं एग्जोमन की, तो एग्जोमन अगेन सोल्ड आउट हो चुका हुआ है और उसकी फ्लोर प्राइस चल रही है 0.59 सोल, तो एक सोल से काफी ज्यादा नीचे चल रही है। तो इनकी जो टीम है, अब अगर आप आगे चलते चले तो सबसे पहले इनकी टीम के ऊपर बात करें तो यहाँ पे ऑफिशियल लिंक्स और ऑफिशियल लिंक्स इनकी ये वेबसाइट के ऊपर जाते हैं। तो वेबसाइट के ऊपर अगर आप लोग आएंगे तो यहाँ पे आप लोग इस प्रोजेक्ट के ऊपर थोड़ी बहुत स्टडी भी कर सकते हैं। तो ये जो प्रोजेक्ट है ये तकरीबन 3 ब्लॉकचेन्स के ऊपर काम कर रहा है, जिसके ऊपर सोलाना शामिल है, जिसके ऊपर binance शामिल है और जिसके ऊपर पॉलीचेन मैटिक जो चेन है उसके ऊपर ये काम कर रहे हैं। तो काफ़ी डिफरेंट एक्सचेंजेस के ऊपर काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इसकी प्रोडक्ट की हाइप बेशक बहुत ज़्यादा थी, लेकिन यूटिलिटी क्योंकि इतनी अच्छी नहीं थी, सो फार इतनी अच्छी नहीं थी। अब आ, ये प्लान तो कर रहे हैं कि ये लोग फ्यूचर के अंदर P to E based game अपनी लॉन्च करेंगे और मेटावर्स बेस्ड गेम होगी, लेकिन अभी तक ऐसा सच उन्होंने दिखाया नहीं। जैसे कि मैं आप लोगों ने यहाँ पे देखा इटर्नल ड्रैगन्स ने उन्होंने दिखाया कि उन्होंने 8.2 मिलियन डॉलर्स जो है वो फंड्स इकट्ठे किए हुए हैं। उसी तरह यहाँ पे एग्जोमन वालों ने नहीं दिखाया इतना ज़्यादा, तो इसकी वजह से उनकी जो प्राइस है वो नीचे आ गई है। बेशक हाइप बहुत ज़्यादा है लेकिन प्राइस नीचे है। तो इसीलिए बियर मार्केट के अंदर हाइप इतनी मैटर नहीं करती है। सबसे ज़्यादा जो मैटर करता है वो करता है कि प्रोजेक्ट की टीम कैसी है और क्या प्रोजेक्ट की टीम एक्सपीरियंस्ड है या नहीं है, और अगर प्रोजेक्ट की टीम बेशक एक्सपीरियंस्ड है, क्या उनको पता है कि वो लोग क्या करना है फ्यूचर के अंदर, अपने प्रोजेक्ट को उन्होंने कैसे लेके चलना है। जैसे कि यहाँ पे इटर्नल ड्रैगन्स की टीम, उसको पता है कि उन्होंने आके फ्यूचर के अंदर अपने प्रोजेक्ट के अंदर क्या डेवलपमेंट्स करनी है, और उनकी टीम अगेन एक काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड टीम है। तो इस तरह से आप लोग देखेंगे। इसी तरह अगर मैं आपके साथ एक और प्रोजेक्ट शेयर करता चलूं तो इसी तरह दूसरा एक प्रोजेक्ट है हनी लैंड का। तो सबसे पहले आप लोग हनी लैंड के Discord server के ऊपर आए, आप लोग इसके अनाउंसमेंट के ऊपर गए, ये अनाउंसमेंट के ऊपर आप लोग गए और अनाउंसमेंट के ऊपर अगेन आप लोगों ने देखा कि कितने रिएक्शंस हैं। तो रिएक्शंस है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 72, 65, 5, 81 और फिर उसके बाद 78, तो इनके तो 100 भी नहीं है, मतलब इनकी जो हाइप है वो इटर्नल ड्रैगन से भी कम है। लेकिन अगेन टीम, इनकी टीम अगर आप लोग देखें और उनकी यूटिलिटी अगर आप लोग देखें तो फिर आप लोगों को पता लगेगा कि नहीं यार वाकई में टीम अच्छा काम कर रही है। तो सबसे पहले अगेन इसके भी टोटल मेंबर सिर्फ और सिर्फ 13.5 के, which is very less than Eternal Dragons. इसके अलावा इनकी टोटल सप्लाई थी 5500 की, जो कि इनकी पहली NFT की कलेक्शन थी हनी लैंड की, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो 5500 की कलेक्शन थी, मिंट ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुका है इनका। तो यहाँ पे भी हम लोग सबसे पहले आते हैं इनके द टीम के ऊपर। तो सबसे पहले अगर आप लोग देखें तो टीम इनकी सबके लिए ओपन है, उन्होंने पूरा ऊपर दिखाया हुआ है कि भाई कौन सी टीम है इन लोगों की, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप लोग यहाँ पे ऑफिशियल लिंक्स के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो इनकी वेबसाइट के ऊपर अगर चलते हैं तो ये लोगों की वेबसाइट है। यहाँ पे अगर आप लोग टीम के ऊपर क्लिक करोगे तो ये टीम इन लोगों की आ जाएगी। अगर आप लोग इन टीम के बारे में स्टडी करना चाहते हो तो वो कर सकते हो। फिर आप लोग यहाँ पे इनके वाइट पेपर के ऊपर जाओ, वाइट पेपर के ऊपर इनकी स्टडी करो कि ये प्रोजेक्ट क्या है और ये मतलब कि फ्यूचर के अंदर क्या हम लोगों को बेनिफिट्स प्रोवाइड करेगा। तो ये जो प्रोजेक्ट है हनी लैंड का, ये भी एक मेटावर्स बेस्ड प्रोजेक्ट है। इनकी जो NFTs अगर मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ सबसे पहले तो हनी लैंड, यहाँ पे हनी लैंड की टोटल दो कलेक्शंस हैं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। तो एक इनकी कलेक्शन है ये जेनेसिस कलेक्शन और दूसरी इनकी हनी लैंड पास है। अगर आप लोगों ने इनके मेटावर्स के अंदर एक्सेस हासिल करनी है तो आप लोग इस पास को बाय करोगे। लेकिन अगर जेनेसिस कलेक्शन में आप लोगों को दिखाता चलूँ तो उसकी फ्लोर प्राइस चल रही है 4.15 सोल और इनकी जो मिंटिंग प्राइस थी वो थी सिर्फ और सिर्फ 1.5 सोल। तो हाइप नहीं है प्रोजेक्ट की, जैसा कि मैंने आपको दिखाया Discord के ऊपर इनके सिर्फ 13.5 के और Twitter के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 16.9 के। तो हाइप इतनी ज़्यादा नहीं है। अनाउंसमेंट के ऊपर भी हम लोगों ने देखा कि लोगों ने इतने ज़्यादा रिएक्शंस नहीं किए हुए हैं, लेकिन क्योंकि इनकी टीम सबके साथ ओपन है, इनके जो ये जो सीईओ है ये बार बार यूट्यूब के ऊपर लाइव आके बताते हैं कि फ्यूचर के अंदर हम लोग क्या डेवलपमेंट्स करने वाले हैं अपने इस प्रोजेक्ट के ऊपर। तो इनकी टीम क्योंकि ओपन है और अगेन ये लोग यूटिलिटी भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इसी वजह से लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट की है। और अब मैं भी आप लोगों को यही कहूँगा कि अगर तो आप लोगों ने किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप लोगों ने सबसे पहले अपनी रिसर्च करनी है। और रिसर्च किस किस के ऊपर करनी है, उनकी टीम के ऊपर कि उनकी टीम ओपन है कि नहीं है, उनकी टीम डॉक्स्ड है कि नहीं है। अब डॉक्स्ड क्या मुराद होता है, D O double X E D, उससे मुराद ये होता है कि उनकी टीम की केवाईसी हुई है कि नहीं हुई है। अगर उनकी टीम की डॉक्स्ड है, केवाईसी कंप्लीट है, तो दैट प्रोजेक्ट है पोटेंशियल। तो टीम की केवाईसी के बाद फिर आप लोग जो दूसरी चीज़ देखोगे वो देखोगे कि टीम का एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा है। जैसे अगेन इटर्नल ड्रैगन्स की टीम का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है, उसी तरह आप लोग देखोगे कि उस प्रोजेक्ट की टीम का टीम की टीम का एक्सपीरियंस कितना ज़्यादा है, वो एक्सपीरियंस रखती है कि नहीं रखती है, ठीक है। दूसरी चीज़ एक्सपीरियंस आप लोगों ने देख लिया, एक्सपीरियंस भी टीम रखती है। फिर तीसरी चीज़ आप लोगों ने देखनी है कि ये जो प्रोजेक्ट लेके चल रहे हैं क्या उनको पता है कि उन लोगों ने करना क्या है। जैसे इटर्नल ड्रैगन्स अगेन उसको उसकी टीम को पता है उन लोगों ने क्या करना है, हनी लैंड की टीम को पता है उन्होंने क्या करना है, और एक्सोमन की टीम अभी अपनी प्रॉपर डेवलपमेंट कर रही है।
और अगेन जब ये डेवलपमेंट हो जाएगी तो तब हम लोग देखेंगे कि इसकी भी प्राइसेस ऊपर जाएगी, लेकिन अभी डेवलपमेंट कंप्लीट होना बाकी है। लेकिन हनी लैंड की डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं और एटर्नल ड्रैगन्स की डेवलपमेंट्स भी चल रही हैं, लेकिन क्योंकि उन्होंने 8.2 मिलियन डॉलर इकट्ठा किया हुआ है तो ये एक बहुत बड़ा एज मिला है एटर्नल ड्रैगन्स की टीम को। तो तीसरी चीज़ आप लोगों ने देखनी है कि उनकी टीम को क्या आइडिया है कि उन्होंने क्या करना है फ्यूचर में अपने प्रोजेक्ट को कैसे लेके चलना है। तो ये तीन चीज़ें आप लोग देखोगे, अगर आप लोगों को ये तीनों चीज़ें एक प्रोजेक्ट के अंदर नज़र आती हैं तो फिर आप लोग उस प्रोजेक्ट के ऊपर इन्वेस्टमेंट अपनी कर सकते हो। तो आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट कर ली, बेशक इन्वेस्टमेंट के फ़ौरन बाद आप लोगों को वो प्रॉफिट दे या ना दे, लेकिन लॉन्ग रन के अंदर वो आप लोगों को डेफिनेटली तौर पे प्रॉफिट देगा। अगर तो टीम अच्छी है, अगर तो टीम एक्सपीरियंस्ड है और अगर तो टीम को पता है कि वो क्या करने हैं उन्होंने अपने प्रोजेक्ट के साथ। तो ये कुछ प्रोजेक्ट्स मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने थे हनीलैंड, एटर्नल ड्रैगन्स के। इनकी टीम अगेन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और उनको पता है कि ये लोग क्या कर रहे हैं। और उसके अलावा आप लोग ये देख सकते हो कि यार कोई प्रोजेक्ट क्या प्रॉब्लम क्या सोल्यूशन हम लोगों को प्रोवाइड कर रहा है। अब अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे एक कलेक्शन दिखाता चलूँ blocksmithlabs की, ये है blocksmithlabs. तो इसकी अब सबसे पहले फ्लोर प्राइस अगर आप लोग देखें तो वो है 54 सोल, और इनकी जो NFT कलेक्शन जब मिंटिंग इसकी स्टार्ट हुई थी तो minting price if I am not wrong 1 से 3 सोल तक थी, इससे ज़्यादा नहीं थी। तो इनका भी अगर आप लोग देखो तो Twitter के ऊपर सिर्फ और सिर्फ 51.6 के फॉलोअर्स हैं और इसकी जो टोटल कलेक्शन है वो है तकरीबन 4.4 के। तो ये जो प्रोजेक्ट है इन्होंने एक प्रॉब्लम थी जो कि सोलाना ब्लॉकचेन के ऊपर जो NFTs हैं, NFT के प्रोजेक्ट्स हैं, उनको आ रही थी। और वो प्रॉब्लम ये थी कि वाइट लिस्ट, आप लोग भी जानते हैं वाइट लिस्ट क्या होती है। तो वाइट लिस्ट अगर आप लोगों को कोई मिलती है तो पहले क्या होता था ब्लॉकस्मिथ लैब से पहले, पहले क्या होता था कि या तो वो बॉट्स को यूज़ करते थे, डायनो बॉट आ जाता है जिसके अंदर उसको यूज़ करते थे, या वो मैनुअली वाइट लिस्ट के जो एड्रेसेस है उसको इकट्ठा करते थे। जैसे अगर मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखाता चलूँ तो ये प्रोजेक्ट है ड्रैगन एलिमेंट और यहाँ पे मैं वाइट लिस्ट हूँ, तो यहाँ पे ये आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये मैनुअली वाइट लिस्ट के जो एड्रेसेस है वो इकट्ठे कर रहे हैं। लेकिन blocksmithlabs ने क्या किया, blocksmithlabs ने एक वेबसाइट बनाई जिसको इन्होंने mercury blocksmithlabs का नाम दिया। और यहाँ पे अगर आप लोग आके अपने आप को साइन इन करेंगे, अपने Discord को ऐड करेंगे और फिर अगर आप लोग अपने वॉलेट को ऐड कर लेंगे तो उसके बाद क्या होगा कि जो भी कोई नया प्रोजेक्ट, नए आने वाला NFT project अगर mercury blocksmithlabs को यूज कर रहा है तो उसके ऊपर हम जो यूजर्स हैं अपने आप को बहुत इजीली वाइट लिस्ट, अपनी जो वाइट लिस्ट है उसको कंफर्म कर सकते हैं। ठीक है, आ, अब लेट्स से ये प्रोजेक्ट्स के ऊपर सब के अंदर पर मैं ऑलरेडी वाइट लिस्ट हो चुका हूँ, तो ये कुछ प्रोजेक्ट्स हैं। अगर इसके ऊपर मैं यहाँ पे ऑब्टेन वाइट लिस्ट के ऊपर क्लिक करूँगा तो अभी क्योंकि मेरे पास इस प्रोजेक्ट की सोफार वाइट लिस्ट नहीं है, अगर लेकिन अगर मेरे पास वाइट लिस्ट होता तो यहाँ पे मेरे पास आ रहा होता कि वेरीफाइड फॉर वाइट लिस्ट। मैं वेरीफाई के ऊपर क्लिक करता तो इस तरह ये जो वाइट लिस्ट ऑब्टेन आ रहा है मैंने यहाँ पे लिखा था और मैंने ये जो वॉलेट अपना ऐड किया हुआ है mercury blocksmithlabs के ऊपर, ये वॉलेट मेरा ऑटोमेटिकली इस प्रोजेक्ट की टीम के पास चला जाता और इस तरह से मेरी जो वाइट लिस्ट सपोर्ट है वो कंफर्म हो जाता।
तो mercury blocksmithlabs ने इस प्रॉब्लम को हल किया और उसकी वजह से इनकी जो NFT की कलेक्शन है उसकी फ्लोर प्राइस आप लोग देख सकते हो कि वो 54 सोल अभी चल रही है। तो इस तरह से आप लोगों ने देखना है कि कोई नया आने वाला जो प्रोजेक्ट है वो क्या प्रॉब्लम है और उसको, उसका सोल्यूशन वो हम लोगों को क्या प्रोवाइड कर रहा है। तो अगर तो ऐसे भी प्रोजेक्ट्स आप लोगों को नजर आते हैं तो उसके ऊपर भी आप लोग अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से ये प्रोजेक्ट्स काम करते हैं।